हेलो दोस्तों, आप सभी लोगों का स्वागत है आपके अपने यूट्यूब चैनल AGRIPARADISE में। तो आज फिर हम लोग बात करने जा रहे हैं दुग्ध विज्ञान की, अर्थात डेयरी साइंस की बात करेंगे। इसमें पढ़ना क्या है, जो दूध के अंदर प्रोसेस किए जाते हैं उसके बारे में हम लोग बात करेंगे। क्या क्या पढ़ना है, जैसे पाश्चुरीकरण हो गया, समांगीकरण है, निर्जीवीकरण, इसके साथ साथ में एक मानकीकरण भी होता है, उसके बारे में भी हम लोग बात करेंगे। तो स्टार्ट करते हैं बिना किसी देरी किए हुए। तो सबसे पहले इसमें जो आता है pasteurization, मतलब पाश्चुरीकरण। पाश्चुरीकरण होता क्या है? पाश्चुरीकरण वह प्रक्रिया होती है एक सामान्य तापमान पर दूध को गर्म करना, ठीक है, तो उसी को पाश्चुरीकरण क्रिया कहा जाता है, ठीक है। पाश्चुरीकरण इसलिए किया जाता है कि दूध में जो बैक्टीरिया होते हैं, जीवाणु होते हैं, उनको नष्ट करना दूध के अंदर, उसको पाश्चुरीकरण हो जाता है। फिर उसके बाद में होता क्या है, दूध को हम लंबे समय तक रख सकते हैं, क्योंकि अगर आप लोग गांव से हैं तो गांव में देखा होगा कि गाय और भैंस का जैसे ही दूध लाया जाता है घर से, फिर उसके बाद में आग पे रख दिया जाता है दूध को। क्यों रख देते हैं? क्योंकि वहां पे pasteurization मतलब उनमें से बैक्टीरिया खत्म हो जाए, इसलिए रखा जाता है। तब दूध वो लंबे समय तक रुक सकता है, मान लो चार पाँच घंटे तक रुक जाएगा। अगर हम वही दूध की बात करें, कच्चे दूध की, तो कच्चा दूध जैसे ही मतलब दूध दोहन के बाद में लाया जाएगा तो उसको हम रख देंगे, लेकिन उसमें जो बैक्टीरिया होंगे उसके कारण वो दूध जल्दी खराब हो जाएगा। तो यही एक रीजन होता है, तभी पाश्चुरीकरण किया जाता है। तो अब हम बात कर लेते हैं क्या है। यह वह क्रिया है जिसके द्वारा दूध को निश्चित तापक्रम पर एक निश्चित समय तक रखकर प्रायः उसके सभी जीवाणुओं को नष्ट कर दिया जाए। देखो अब फिर से यह वही बात तो लिखी हुई है कि भाई निश्चित समय पर और निश्चित तापमान पे, है ना, और जीवाणुओं को नष्ट करना ही क्या है, पाश्चुरीकरण है। ओके, और क्या होगा, साथ ही साथ इस बात का भी ध्यान रहे कि दूध के अंदर जो खाद्य महत्व होती है, महा, खाद्य महत्वता होती है और क्रीम लेयर पर कोई भी प्रभाव नहीं पड़े। देखो दूध के अंदर जो भाई पोषक तत्व होंगे उनके, उन पर किसी प्रकार का कोई भी प्रभाव नहीं पड़ना चाहिए। अगर भाई उनके अंदर कोई प्रभाव पड़ जाएगा तो वो नष्ट हो जाएगा, मतलब खराब हो जाएगा। तो उसके बाद में पाश्चुरीकरण का मतलब ये क्या है, पाश्चुरीकरण का मतलब तो ये है जीवाणुओं को नष्ट करना। आशा करता हूँ समझ में आया होगा, ना कि दूध के जो न्यूट्रिशन वैल्यू होती है उसको नष्ट करना। क्लियर। अगर हम बात करें नेक्स्ट, तो दोस्तों ये जो दो पॉइंट है बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है आपकी परीक्षा की दृष्टि से। उसमें आपसे ये नहीं पूछा जाएगा कि पाश्चुरीकरण की डिफिनेशन क्या है, कभी परिभाषा नहीं एग्जाम में आती है। पूछा क्या जाता है, टेम्परेचर और कितने टाइम तक इसको तापमान पर रखा जाता है, ये चीज़ें पूछी जाती हैं। तो अब हम बात करेंगे एल टी एल टी। अगर इसकी फुल फॉर्म की बात की जाएगी तो लो, लो टेम्परेचर लॉन्ग टाइम, मतलब टेम्परेचर जो होगा वो कम होगा लेकिन लंबे समय तक उसको हम आग के ऊपर रखेंगे, ठीक है। इसमें कितना टेम्परेचर होगा, दूध की अगर हम बात करें तो दूध को 145 फ़ारेनहाइट में रखा जाता है, लेकिन वहीं अगर हम बात करें डिग्री सेल्सियस में तो तिरसठ डिग्री सेल्सियस पे दूध को कितने मिनट के लिए, 30 मिनट तक रखा जाता है। किसके ऊपर, आग के ऊपर। ओके, देखो यहाँ पे चीज समझिएगा, लिखा है बासठ पॉइंट आठ डिग्री सेल्सियस। भाई तुमको ये चीज़ नहीं याद आएगी क्योंकि एग्जाम के टाइम पे ये चीज़ें नहीं आती हैं। ओके, तो आप लोगों को ये बात याद रखनी है कि तिरसठ डिग्री सेल्सियस मतलब कि एक क्लियर चीज समझ में आ जाती है जब एग्जाम में आएगा तो भाई बासठ तुम पॉइंट आठ थोड़ी याद आएगा, तिरसठ के मतलब तुम तुरंत वहां पे अनुमान लगा लोगे कि हाँ ये चीज सही है। ओके, नेक्स्ट बात करते हैं एच टी एस टी। इसका मतलब ये होता है कि हाई टेम्परेचर शॉर्ट टाइम, मतलब टेम्परेचर तो हम यहाँ पे ज्यादा देंगे लेकिन कम समय में देंगे। क्लियर। अगर हम बात करें इसके टेम्परेचर की, अब हमारा अगला मेथड क्या होगा, एच टी एस टी। इसकी अगर हम बात करें तो हाई टेम्परेचर शॉर्ट टाइम, दूध को जो है टेम्परेचर में रखा जाएगा तापमान पे, तो वहां पे टेम्परेचर क्या होगा, हाई होगा, मतलब ज्यादा होगा, लेकिन जो टाइम होगा वो कम होगा। ओके, लेकिन यहाँ पे होता क्या, कितना टेम्परेचर होता है भाई, यही तो इंपॉर्टेंट है, क्वेश्चन तो यही पूछे जाते हैं, कितना टेम्परेचर होता है। तो अगर हम इसकी बात करें तो एक सौ इकसठ फ़ारेनहाइट, अगर हम डिग्री सेल्सियस में बात करें तो बहत्तर डिग्री सेल्सियस। कभी भी ये चीज़ मत याद करना, जैसे इसमें भी लिखा है इकहत्तर पॉइंट सात डिग्री सेल्सियस, बहत्तर याद रखो, क्लियर। अगर हम तापमान की बात करें तो कितने ताप पर इसको गर्म किया जाता है, तो वहां पे जो टाइम होगा वो दोस्तों पंद्रह सेकंड होगा। और यहाँ पे देख पा रहे होंगे जिसमें लो टेम्परेचर लॉन्ग टाइम है उसमें कितना तीस मिनट दिया गया है। तो वही बात है ना, टाइम तो शॉर्ट हो गया भाई, कम समय में पंद्रह सेकंड में ही दूध को उसके तापमान पे गर्म करेंगे, लेकिन वहां पे जो टेम्परेचर होगा वो एक सौ इकसठ फ़ारेनहाइट होगा। क्लियर। नेक्स्ट बात करते हैं, नेक्स्ट बात करेंगे मानकीकरण की। मानकीकरण की अगर हम बात करें तो मानकीकरण से ही पता चल रहा है कि भाई कि हर एक चीज़ का एक मानक होता है। भाई मानक मतलब माप, मान, किसी भी चीज़ को हम मापेंगे तो उसका एक मानक होता है, ठीक है। जैसे भाई स्केल में दिए होते हैं सेंटीमीटर वगैरह, ऐसे ही भाई इसमें यही होता है कि भाई दूध है, मार्केट में दूध आ रहे हैं, दूध में हर एक चीज़ का भाई अलग अलग चीज़ है कि भाई उसमें इतनी फैट होनी ज़रूरी है, ठीक है, इतना उसमें फैट होनी ज़रूरी मतलब बसा, और उसके साथ साथ में एस एन एफ मतलब सॉलिड not fat, बसा रहित ठोस, ये भी चीज़ उसमें पर्याप्त मात्रा में होनी चाहिए ताकि लोगों को बराबर रूप से मिल सके। क्लियर। तो नेक्स्ट बात करते हैं इसमें क्या चीज़ लिखी हुई है। उपभोक्ताओं के दूध में वसा का समायोजन अथवा बनने वाले दुग्ध पदार्थ में आवश्यक वसा का मान स्थापित करने को ही मानकीकरण कहा जाता है। दूध के अंदर एक प्रॉपर तरीके से वसा और सॉलिड not fat का ही होना सभी लोगों को बराबर मिले, इसी को मानकीकरण कहा जाता है। क्लियर। अगर हम बात करें मानकीकरण के बारे में और भी, तो दूध का जो मानकीकरण होता है उसमें सपरेटा दूध, विभिन्न वसा प्रतिशत वाले दूध, क्रीम के मिलाने या दूध की कुछ वसा को निकाल कर लिया जाता है, निकाल कर किया जाता है। अब यहाँ पे चीज समझिएगा, सपरेटा, अब यह सपरेटा से तो आप लोगों को पता चला सपरेटा वो दूध होता है जिसमें भाई वसा निकाल ली जाती है। क्लियर। अब वसा जब निकाल ली गई उसके बाद में क्या है, हम उसमें जैसे मान लो कि वसा को मिला दें, जितना मानकीकरण में दिया गया है कि भाई इतनी वसा होनी चाहिए, इतना सॉलिड not fat होना चाहिए, उसमें हम मिला देंगे अलग से, तो वही दूध क्या बन जाएगा, मानकीकरण बन जाएगा। वो प्रोसेस जो होगा मानकीकरण कहलाएगा।
ठीक, दूध के अंदर। अब जैसे मान लो किसी भी दूध के अंदर क्या हुआ कि बसा ज्यादा है, इसमें लिखा हुआ ना बसा निकाल कर। अब जैसे किसी भी दूध में बसा ज्यादा है लेकिन मानकीकरण वालों ने दे रखा है कि भाई इतने परसेंट बसा होनी चाहिए, भाई हम क्यों दें ज्यादा बसा, तो इसलिए क्या करते हैं वहां पे बसा को निकाल लिया जाता है, सॉलिड not fat को भी निकाल लिया जाता है, मतलब बसा रहित ठोस को निकाल लेते हैं और उसके अलग प्रोडक्ट होते हैं, मतलब बना के मार्केट में हम बेच लें, ये क्रिया होती है। मतलब हम ज़्यादा क्यों दें और कम भी क्यों दें, तो ये जो क्रिया की जाएगी वो मानकीकरण के द्वारा की जाएगी। क्लियर यहाँ तक। अब बात करते हैं स्टैंडर्ड मिल्क की। स्टैंडर्ड मिल्क में कितने परसेंट बसा होती है, तो 4.5% होती है, 8.5% सॉलिड not fat होता है। ओके, नेक्स्ट बात करते हैं टोन्ड मिल्क की। और ये जो मिल्क है टोन्ड डबल टोन्ड मिल्क, इस पर मैंने प्रॉपर वीडियो बनाया है, अगर आप लोगों को देखना है तो नीचे लिंक मिल जाएगी, आसानी से आप लोग वहां से देख सकते हैं। टोन्ड मिल्क की बात करें तो इसमें क्या है, 3% बसा होती है, 8.5% बसा रहित ठोस होता है। क्लियर। उसके बाद में डबल टोन्ड की बात करें तो इसमें क्या होता है, 1.5% बसा होती है, 8.5% एस एन एफ होता है, सॉलिड not fat. Clear, बसा रहित ठोस। एक बार मैं लिखे दे रहा हूँ यहाँ पे, तो आपको चीजें अच्छी तरीके से, बसा रहित ठोस होता है, इसको हिंदी में बोलते हैं एस एन एफ को। तो आप लोगों ने देखा है कि भाई स्टैंडर्ड मिल्क है, टोन्ड मिल्क है, डबल टोन्ड मिल्क है, लेकिन इनमें जो बसा है और उसका जो एस एन एफ होता है, ये हर एक चीज़ का एक प्रॉपर दिया गया ना, मानक दिया गया, भाई इतना होना ही चाहिए, अनिवार्य है, इससे आप कम और ज़्यादा नहीं कर सकते हैं। और ये क्यों किया जाता है, क्योंकि लोगों को एक समान रूप से दूध मिल सके, उसमें जो न्यूट्रिएंट्स वैल्यू होती है, न्यूट्रिएंट जो वैल्यू होती है वो प्रॉपर तरीके से हर एक इंसान को मिल सके, इसीलिए मानकीकरण ये प्रोसेस किया जाता है। अगर हम बात करें समांगीकरण की, तो समांगीकरण का प्रोसेस क्या होता है, इसका मतलब ये होता है कि जो बसा की बड़ी बड़ी गोलिकाएं होती हैं उनके हम छोटे छोटे पार्टों में उसको अलग कर लें, तो उसी को कहे, उस क्रिया को बोला जाता है समांगीकरण। क्लियर यहाँ तक। अब समांगीकरण की क्रिया होती कैसे, ये देखो यहाँ पे आप इमेज में देख पा रहे होंगे कि भाई जैसे मान लेते हैं ये बड़ी कोई गोलिका थी, इसको छोटे पार्ट में मैंने डिवाइड कर लिया। भाई ये जो बड़ी गोलिका थी बसा की, इसको मैंने क्या कर लिया, छोटे पार्ट में डिवाइड कर लिया, ये जैसे छोटे छोटे हो गए। तो इसी क्रिया या प्रोसेस को बोला जाता है समांगीकरण। यहाँ तक बात एकदम क्लियर है। और ये क्यों किया जाता है, दूध की जो वैल्यू होती है उसको बढ़ाने के लिए, उसमें न्यूट्रिएंट्स वैल्यू होगी, उसको कोई भी उसको हानि नहीं पहुंचा पाएगा। जैसे मान ले उसको मैंने दूध को रखा, ठीक है, और दूध को रखने के बाद में आग पे, आग पे दूध रखोगे, फिर भाई उसके ऊपर क्या होती है, लेयर आ जाती है, बसा वाली जो लेयर होती है, जिसको गांव की भाषा में साड़ी भी बोलते हैं, अगर आप गांव से हैं तो समझ में आ गया होगा। तो वो लेयर जो होती है वो कोई भी नष्ट ना कर पाए, ठीक है, उसमें आसानी से उसके बसा के कणों को छोटे-छोटे पार्ट में जब हम डिवाइड कर देंगे तो अच्छी तरीके से क्या होगा, वो दूध की वैल्यू भी बढ़ जाएगी और लोगों को एक समान रूप से मिल जाएगा। आशा करता हूँ समझ में आया होगा। इस विधि से दूध की बसा गोलिकाओं को छोटे-छोटे, वही बात यहाँ पे कही गई है, कणों में विभाजित कर दिया जाता है, मतलब बड़ी गोलिका को छोटे-छोटी बसा की गोलिकाओं में बदलना ही क्या कहलाता है, समांगीकरण। ताकि दूध को संग्रह करते समय उसके ऊपर क्रीम लेयर के रूप में वसा एकत्रित ना हो सके और सारे दूध में समान रूप से उपस्थित रह सके। देखो अब यहाँ पे समझिएगा, जैसे घर में क्या है, किसी बर्तन में दूध रखा जाता है आग के ऊपर, फिर आग पे दूध रखने से लेयर आ जाती है उस पर, वो लेयर ना आ पाए इसीलिए समांगीकरण क्रिया जो होती है वो की जाती है। अब तो क्लियर ही हो गया होगा आशा करता हूँ, ठीक है। इसमें होता क्या है, इसमें अगर एक और दूध है दोस्तों, ये इंपॉर्टेंट है, मैंने वहाँ पे बताया था जैसे डबल टोन्ड और टोन्ड मिल्क बताया था। फुल क्रीम मिल्क की बात करें तो इसमें जो वसा होती है वो छः परसेंट पाई जाती है, S N F solid not fat होता है वो नौ परसेंट पाया जाता है। बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट इसीलिए ये यहाँ पे लिखा हुआ है। और ये दोस्तों जो चीज़ें हैं, ये दूध के जो प्रोसेस में पढ़ा रहा हूँ, ये हर एक एग्जाम में पूछे जाते हैं। आप किसी भी entrance exam की बात करें, यहाँ तक कि जो आप बीएससी एग्रीकल्चर से करेंगे तो उसमें भी ये चीज़ आती है, ठीक है। अब हम बात करेंगे निर्जीवीकरण की। तो निर्जीवीकरण में क्या होता है, जीवाणुओं को दूध के अंदर पूरी तरीके से किल करना, नष्ट कर देना ही निर्जीवीकरण कर कहलाता है। जैसे जैसे हम pasteurization में क्या पढ़े थे कि भाई दूध के अंदर बैक्टीरिया, ये बात तो हमको पता है, लेकिन वहां पे क्या कर रहे थे हम लोग, सिर्फ बैक्टीरिया को ही किल कर रहे थे, नष्ट कर रहे थे, ना कि हम उनके जो बीजाणु बचे हुए थे उनको किल कर रहे थे। लेकिन यहाँ पे उसके साथ में क्या किया जाता है, जीवाणु के यहाँ पे लिख कर आप सभी लोगों को समझ में आएगा। जैसे दोस्तों यहाँ पे मान लेते हैं, जैसे कोई जीवाणु है, ये दूध के अंदर है, बहुत सारे होते हैं लेकिन एक मान लेते हैं, ठीक है, ये हो गया। इसका क्या है, मान लेते हैं एक बीजाणु होते हैं, इसके अंदर बीजाणु भी होते हैं। बीजाणु मतलब जो बचे हुए उनके पोर्स होते हैं, स्पोर होते हैं, बचे हुए उनको बीजाणु बोला जाता है। अब जीवाणु क्या होगा, नष्ट तो होगा ही होगा निर्जीवीकरण में, इसके साथ ही साथ में क्या होगा, जो इनके जो बीजाणु होंगे मतलब कि स्पोर होंगे, वो भी पूरी तरीके से नष्ट करना ही निर्जीवीकरण प्रोसेस में किया जाता है। और जो pasteurization में होता है उसमें सिर्फ जीवाणु ही नष्ट होता है, ना कि ये इसका क्या नाम, जो बीजाणु होते हैं वो नष्ट होते हैं। तो अब हम देख लेते हैं, दूध के अंदर उपस्थित सभी प्रकार के जीवाणुओं को नष्ट करने तथा सुव्यवस्थित दूध को संचाई गुण बढ़ाने हेतु दूध का पाश्चुरीकरण ना करके निर्जीवीकरण किया जाता है। देखो हुआ क्या, वही चीज फिर यहीं पे रिपीट हुई है कि हम पाश्चुरीकरण क्यों नहीं करते हैं, क्योंकि पाश्चुरीकरण इसलिए नहीं करते क्योंकि उनमें बैक्टीरिया के साथ में जो उनके स्पोर होते हैं वो भी दोस्तों किल नहीं होते, सिर्फ बैक्टीरिया किल होता है। लेकिन निर्जीवीकरण में क्या हो गया कि दोनों चीजें क्लियर हो गई, मतलब दोनों चीजें नष्ट हो जाती हैं, बैक्टीरिया और उसके साथ साथ में उनके जो बीजाणु होते हैं वो भी, मतलब कि जो उनके स्पोर होंगे वो नष्ट हो जाएंगे। अब हम बात करते हैं टेम्परेचर की। मोस्ट इंपॉर्टेंट तो यही चीज़ होती है हर एक चीज़ में, ठीक है, कि उनका टेम्परेचर और उनका जो टाइम होता है वो कितना होता है। अगर हम बात करें कितने तापमान पे इसको रखेंगे तो 108 से 111 डिग्री सेल्सियस पे इसको रखा जाएगा, और कितने समय के लिए, तो 20 से 30 मिनट तक गर्म करेंगे, फिर उसके सामान्य तापमान पे उसको ठंडा कर लेंगे, जो जो नॉर्मल होता है टेम्परेचर उसमें रखकर ठंडा कर लिया जाता है। ओके, नेक्स्ट बात करते हैं, इस ताप इस तापक्रम पर सभी प्रकार के जीवाणु नष्ट हो जाते हैं, मतलब पूरी तरीके से जीवाणु को का नष्ट करना ही निर्जीवीकरण का प्रोसेस होता है। Thank you for watching. अगर किसी भी प्रकार का डाउट है तो कमेंट करके ज़रूर बताएं।